चलिए फ्रेंड्स, मिलकर बनाते हैं बची हुई रोटी से बहुत ही शानदार लड्डू। टेस्टी तो होता ही है साथ साथ में ये फ़ायदेमंद भी होता है। तो चलिए मिलकर बनाते हैं। सबसे पहले हमने ये पाँच पीस रोटी है मेरे पास तो ये मेरे पास बची हुई रोटी मतलब रात की है रोटी मेरे पास। तो अगर आप ताज़ी रोटी की बनाना चाहते हैं तो ताज़ी रोटी का भी बना सकते हैं, पर वो ठंडा हो जाना चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए। तो इसे चाकू की मदद से काट लिए हैं तो चाहे आप हाथ की मदद से इसे छोटे छोटे पीस कर लें। और एक मिक्सर जार लेना है और सारी रोटी मिक्सर जार में डाल के इसे हमें पीस के तैयार कर लेना है। तो बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा महीन नहीं होना चाहिए, मीडियम का होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा दरबारा हमने ऐसी इस तरह से पीस के तैयार कर लिया है। अब एक बर्तन में इसे खाली कर लेंगे। अब वन फोर्थ हमने नारियल लिया है तो नारियल की मात्रा थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, इसे दरबारा पीस के तैयार कर लेना है। अब एक बर्तन में खाली कर लेंगे। पैन हमने चढ़ा दिया, गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया, इसमें तीन से चार चम्मच घी डाल देंगे और अच्छे से इसे पिघलने देना है। अब इसमें हम भुनेंगे गोंद। ये देख सकते हैं मेरे पास गोंद थोड़ा सा लिए हैं और थोड़ा थोड़ा डाल के इसे हम भून लेंगे। तो देख सकते हैं मतलब छान के निकाल लेंगे, कच्चा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, अलट पलट के अच्छे से इसे क्रिस्पी होने दें, यानी ये फूल के बड़ा हो जाता है। और ये देखिए अब इसे हम निकाल लेंगे। अब जो मेरे पास बचा था गोंद वो भी जो है डाल के हम छान लेंगे बहुत अच्छे से, अलट पलट के अच्छे से, यानी क्रिस्पी हो जाना चाहिए, फूल जाना चाहिए, कच्चा बिल्कुल ना रहे, नहीं तो टेस्ट जो है अच्छा नहीं आता है। तो ये हो चुका है, निकाल लेंगे। और अब इसमें डाल देंगे नारियल जो हमने पीस के रखा था, थोड़ी देर भुनेंगे, यानी हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाना चाहिए। अब इसमें ऐड करेंगे हम पिसी हुई रोटी और इसे में पाँच मिनट बहुत ही धीमी आंच पे इसे भुन के तैयार कर लेने, यानी कि ये गीला बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ये भुन के थोड़ा सा मतलब ब्राउन हो जाना चाहिए। और ये जितना अच्छा आप भुनेंगे उतने लंबे समय तक ये लड्डू चल जाता है। तो ये इसे भुन लेना बहुत अच्छे से, यानी क्रिस्पी कर लेना है। तो आप देख सकते हैं भुन के इसे हम साइड में कर देंगे। अब ये भुना हुआ खरबूजे का बीजा है, भुना हुआ है, तो थोड़ा सा काजू बादाम बहुत छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। तो इसे थोड़ी देर भुनेंगे, यानी इसका कच्चापन निकल जाए। 20 सेकंड के अंदर में ही इसे भून के हमें हटा देना है। तो देख सकते हैं इसका कच्चापन निकल गया है। अब इसे हम एक प्लेट में खाली कर लेंगे ठंडा होने के लिए। गैस की फ्लेम को ऑन कर दिए हैं। अब इसमें डालेंगे एक कटोरी गुड़। गुड़ के छोटे छोटे पीस कर लेना है। आधा कप इसमें पानी डालेंगे और पिघलने देना है। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच घी, तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे बहुत अच्छे से पका लेना है हमें। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा वन फोर्थ इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो चीनी अगर नहीं पसंद कर रहे हैं, सिर्फ गुड़ का बनाना चाहते हैं, तो चीनी आप स्किप भी कर सकते हैं, हटा सकते हैं, या पूरी चीनी का भी बना सकते हैं, या आधा गुड़ आधा चीनी कर सकते हैं। और इसे बहुत अच्छे से पकने देना है, यानी कि बहुत अच्छे से पिघल जाने देना है। तो इसे पकाने में बस दो ही मिनट लगते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आप देख सकते हैं ये गाढ़ा हो चुका है, जो तार है ना वो बहुत मतलब धीरे धीरे गिर रही है, यानी बहुत अच्छे से ये हो चुका है। अब इसमें इलायची पाउडर कुटी हुई डाल देते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और सारे ड्राई फ्रूट्स जो हमने भून के रखा था वो डाल देना है। गैस के फ्लेम को यहीं पे ऑफ कर देना है। अब ये जो हमने गोंद ली थी वो हाथ से अच्छे से मीज देंगे। तो देख सकते हैं हमने साइड में रख दिया है। अब इसमें ऐड करेंगे रोटी का बूरा और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है और गोंद भी डाल के इसे मिक्स कर देना है। तो देख सकते हैं बहुत अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब ये थोड़ा सा हल्का सा ठंडा हो जाए तो इसके लड्डू बना के तैयार कर लें हैं। तो छोटे बड़े जैसे आप पसंद करते हो उस हिसाब से लड्डू बना के तैयार कर लें। तो ये बहुत ही बढ़िया लग रहा देखने में और खाने में तो टेस्टी लगता ही है। एकदम दानेदार लड्डू ये बन के तैयार हो गई है। तो मतलब कोई कह नहीं सकता है कि रोटी की बनी ये लड्डू है। तो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। तो सभी लोग बहुत ज़्यादा इसे पसंद करते हैं, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो हमें कमेंट ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, साथ साथ में सब्सक्राइब।